आप सभी का स्वागत है SUCCESS KEY98 पर। जो भी चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा। आज स्पेशली बात आप सभी के साथ करने आया हूं और एक अच्छा प्लान आप सभी के लिए मैंने बनाया है। पहले बात बोल दूं कि जो आपका रीजनिंग का क्लास है मंडे से पहले इस चीज को नोट कर लेना आप सभी ध्यान से। जितना बोल दे रहे हैं एग्जाम के दिन ना, आप एक बार मुझ पर विश्वास करो, एसएससी सीजीएल हो, सीएचएसएल हो, एग्जाम देकर आने के बाद मुझसे गाली जितना देना है दीजिएगा, बात करिएगा मेरे से, लेकिन पूरा बात सुन लेना आप सभी। आपका जो भी एग्जाम होगा ना, पहले आप देख लो मंडे से ना, मंडे से रात को 10 बजे, रात को 10 बजे आपका रीजनिंग का क्लास चलेगा रेगुलर, जब तक आपका एग्जाम हो नहीं जाता तब तक, ठीक है। और अभी मैं आपको बता दे रहा हूं, टोटल, टोटल बात करें आप सभी को, जो भी 20 से 22 दिन बच गए हैं, जो भी 20 से 22 दिन बच गए हैं टोटल ना, यहां पर मैं लिख दे रहा हूं, ध्यान से देख लीजिएगा, 200 प्लस क्वेश्चन मैं आप सभी को करवाने वाला हूं। बस इतना क्वेश्चन कर कर जाना। आप सभी बोलेंगे भैया 25 में 25 ना हम कर कर आए, लेकिन अगर जैसे ही आप ये बात बोलते हैं कि भैया 25 में 20 या 21 कर कर आए हैं, तो खुश मत होइएगा आप सभी। सच्चाई बता रहे हैं, एकदम सच्चाई आप अपना लेना। 20 से 21 अगर आप कर कर आते हैं रीजनिंग में और आप बोलते हैं कि भैया मैंने 20-21 अटेम्प्ट किया है, तो देखने में बहुत अच्छा लग रहा है कि 25 में आपने इतना अटेम्प्ट किया है, लेकिन आपको कहीं ना कहीं यह भी सोचना पड़ेगा, हमेशा अपने आप को लेकर नहीं चलना है, आपको यह भी सोचना पड़ेगा कि 100% में से ये 25 में 20-21 नंबर करने वाले कितने बच्चे हैं। तो मैं गारंटी बोल सकता हूं 85% से ज्यादा बच्चे जो हैं वो 20-21 अटेम्प्ट करेंगे, क्योंकि रीजनिंग इतना इजी टॉपिक है। लेकिन मेरा बार-बार मानना है आपको 25 में 25 जो है वो अटेम्प्ट करना है। और ये 200 ना बेस्ट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपको मैंने रीजनिंग का एक सेट भी करवाया था 2019 का, 2 दिन पहले शुक्रवार की रात को, बृहस्पतिवार की रात को, और मैंने दिखाया था आप सभी को पेपर कितना हलवा है। 25 क्वेश्चन को 7 से 8 मिनट में आप कर कर आ जाएंगे। लेकिन, लेकिन जो लेवल देगा ना, अगर आप, मैं इतना बोल दे रहा हूं 2020 के लिए, अगर मान लो ये आपका एग्जाम में लेवल आने वाला है, ये लेवल आने वाला है तो मैंने आपको यहां तक का रेडी करवाया, यहां तक का। क्या फेंक रहे हैं भैया, देखो ऐसा बोलना बहुत आसान है, वीडियो में क्या क्या फर्क पड़ा है, मोबाइल हाथ में है, एक टाइप करो बकवास कर रहा है, फालतू बक रहा है, ये कर रहा है, ये लिखने में टाइम पैसा थोड़ी ना लग रहा है, कोई भी लिख कर बोल देगा, गाली दे देगा, लेकिन वो चीज लिखने से क्या होता है, खुद का इमेज खराब हो रहा है। क्यों खराब हो रहा है? आप लिखने से पहले ये देखो जो भैया बता रहे हैं, जो सर बता रहे हैं, इनके बात में सच्चाई है कि नहीं है, पहले ये आप देख लेना, क्योंकि ये एक अच्छे स्टूडेंट की निशानी होती है कि पहले परखते हैं उसके बाद कमेंट करते हैं, वरना ये तो वही हो गया फेंकू वाला बात कि आप फेंक दे रहे हैं कुछ भी। तो एक बार ना आप कोई भी टॉपिक मेरा उठाकर देख लेना कि कोई भी टॉपिक भैया उसके लेवल भैया कहां तक टच करवाएं, और लेवल हाई का मतलब ये नहीं कि मैंने आपको जो मन तो पढ़ा दिया आपको समझ ही में नहीं आ रहा है। एक एक क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन चाहे वो कितना भी लेवल हाई हो, मैंने बच्चों की तरह समझाया है कि जो पढ़ने में कमजोर भी है ना उनको भी समझ में आएगा। आप कोई भी टॉपिक, आप मान लो कैलेंडर, ठीक है, या मान लो आप क्लॉक, या मान लो आपका डायरेक्शन, या मान लो आपका सीटिंग अरेंजमेंट, या मान लो आप सभी कुछ भी स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन, सिलोगिज्म मान लो, कुछ भी टॉपिक मान लो, आप एक काम करना, आप ना ये 200 बेस्ट क्वेश्चन तो मैं कराऊंगा ही कराऊंगा, मंडे से रात को 10 बजे, टाइमिंग नोट कर लेना आप सभी, ये तो कराऊंगा ही कराऊंगा। अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ चीज देखना है, कोई भी टॉपिक क्लियर करना है, तो आप एक काम करना, आप ऐसे लिखना, मान लो सिलोगिज्म आपको पूरा सीखना है बच्चों की तरह ताकि आपको पूरा समझ में आए, तो आप एक काम करिएगा, यूट्यूब में सर्च मारिएगा S Y double L O G I S M syllogism, और उसके साथ साथ लिखिएगा SUCCESS KEY98, आपको एक पार्ट, दो पार्ट, तीन पार्ट करके मिल जाएगा। और वहां पर ना आप देखेंगे जब वीडियो किसी भी चैप्टर का, आप बोलेंगे भैया आप तो गजब कर दिए, हर एक चैप्टर का जो लेवल है आप ऐसा करवा दिए कि उसके बाहर एसएससी दे ही नहीं सकता। भैया दे दिया तो 16 तारीख के आपके बीच में आएंगे, नहीं क्वेश्चन आया हजार गाली मुझे देकर जाइएगा, इतना बोल देना है भाई। पिछले 20 साल का भी पेपर मैंने देख लिया है, कैसा एसएससी लेवल आपका अपना दे सकता है, मैंने देख लिया है, ठीक है, नहीं देगा मतलब नहीं देगा। अब डाइस बोलो, कोई भी चैप्टर बोलो, काउंटिंग फिगर बोलो, कुछ भी बोलो भाई, सब करवा दिए, मैथमेटिकल ऑपरेशन हर एक चैप्टर करा दिए। लेकिन मैं चाहता हूं एग्जाम से पहले, अब चैप्टर वाइज मैं नहीं कराऊंगा, आप देख लेना। मैं चाहता हूं ये 200 क्वेश्चन ना आप देखो, आप ये 200 क्वेश्चन देखो, अपने आप को जज करो कि भैया जो 200 क्वेश्चन बेस्ट बनाए हैं हम सभी के लिए, उसमें हम स्कोर कर कितना पा रहे हैं, कितना सही हो रहा है। आप टारगेट लेकर चलना ना, इस 200 में कम से कम आपको 180 प्लस क्वेश्चन सही करने हैं, ये आप टारगेट लेकर चलना जो मंडे से आपका क्लास चलने वाला है स्पेशली। और हां, एक शेयर मार दीजिएगा वीडियो को, आप सभी इतना रिक्वेस्ट कर सकते हैं। अब देखो बोलता हूं सुनते हैं लेकिन कोई करते नहीं है, तो एक बार कम से कम वीडियो को शेयर कर दीजिएगा आप सभी, ठीक है ना, ताकि अब देखो प्लस कोर्स भी नहीं बेचते हैं, क्रैश कोर्स भी नहीं है, जो पढ़ाना है आपको यही पढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो कम से कम इतना तो काम कर सकते हो कि वीडियो को आप सभी शेयर कर सकते हैं। उसके बाद अगर कोई आपको दिक्कत आता है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा कि भैया मुझे ये दिक्कत है रीजनिंग में, ठीक है ना। चलो बहुत बढ़िया, मैं देख रहा हूं, कोई नहीं, आप आराम से तैयारी करो, कोई दिक्कत नहीं होगा आप सभी को। और प्लस सुबह में मैंने आप सभी को एक वीडियो दिया था, ठीक है, देखे थे ना, जीके जीएस और करंट अफेयर के लिए मुझे अपने ऊपर इतना विश्वास है, करंट अफेयर में तो 100% उससे बाहर क्वेश्चन नहीं बनेगा। और मैंने उस वीडियो में बता भी दिया है आप सभी को, जो भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं, हर एक पीडीएफ आप सभी को दे दिए, कैसे डाउनलोड करना है, क्या करना है, सब बता दिए। आप अभी अपना जान लगा दो, जो आप कर सकते हो अपना जान लगा दीजिए, अपना जान लगा दो मतलब लगा दो। आप सोचो इससे बेहतर मौका हमें नहीं मिलेगा, जो करना है अभी करना है, क्योंकि आपके पास ना सब कुछ है, कंटेंट है, टीचर है, सब कुछ है, मोटिवेशन है, बस एक चीज का मिसिंग है आपके जीवन में, पता है क्या? वो है मेहनत। जिस दिन आपके पढ़ाई में ये चीज आ गया ना, आप चांद चांद लगा देंगे, सच्चाई बता रहे हैं। सब कुछ है आपके इर्द गिर्द, हर एक चीज है, पढ़ाई में कोई कमी नहीं है, बस एक मेहनत का कमी है। जिस दिन इसका रंग आप घोल दोगे ना, आपका एग्जाम बहुत दूर नहीं रहेगा। मान लो ये एग्जाम नहीं निकला, लेकिन कम से कम अपने आप को सही तरीके से परख तो पाओगे ना कि हम तैयारी इतना किए, अपने मेहनत पूरा 100% फोकस के साथ, मेरा नंबर कितना आया और क्या कर सकते हैं आगे। एक एग्जाम, दो एग्जाम, मेहनत बेकार नहीं जाएगा अगर मेहनत में ईमानदारी हो तो। वरना मैंने ऐसे भी बहुत जन को देखा है अपने जीवन में, अपने जीवन में बहुत, और मैंने खुद से सीखा है भाई, मैंने खुद से भी सीखा है। 2013 में ना मैं भी क्या है, बहुत जन तुक्का मारकर आता था, स्टार्टिंग के 2-3 एग्जाम तुक्का ही मारते थे, रिजल्ट नहीं आता था, और किसी एग्जाम में नंबर थोड़ा ज्यादा भी आ गया ना, एग्जाम निकलता नहीं था। लेकिन मुझे पता ही नहीं चलता था कि मैंने कौन सा सही किया है, कौन सा गलत किया है, मैंने मेरा मेहनत कितना कितना मेरा मेहनत रंग लाया, पता ही नहीं चलता था। उसके बाद जब समझ गए तुक्का मारने से, भगवान का नाम लेने से एग्जाम नहीं निकलता है, मुझे मेहनत करना पड़ेगा, अपने एक्यूरेसी के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा। उसके बाद 6 महीना बहुत मेहनत की, उसके बाद एग्जाम निकलना स्टार्ट हुआ बैंक का। मेहनत करेंगे तब, ठीक है। ये आप एक बार ना 10 बजे रात को 200 बेस्ट क्वेश्चन दे रहे हैं। ये आप कम से कम एग्जाम से पहले लगा कर जाना, एग्जाम के दिन आकर बोलना भैया इतना क्वेश्चन मेरे किया है, सारा टॉपिक करवाया हुआ है ए टू जेड, जो भी टॉपिक है ए टू जेड टॉपिक आप सभी का करवाया है। स्टेटमेंट एजम्पशन बोलो, कोर्स ऑफ एक्शन बोलो, कोई भी टॉपिक बोलो, हर एक टॉपिक करवाया गया और हिंदी और इंग्लिश दोनों में करवाया गया, ठीक है। तो रेडी रहिएगा रात को 10 बजे सोमवार से ये 200 क्वेश्चन आपको कम से कम कर कर जाना ही जाना है, ठीक है ना। चलिए।